हरे कृष्णा, राधे राधे। भक्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे kishori kripa चैनल में। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम आपको magh maas के शुक्ल पक्ष की जया एकादशी की बहुत ही सरल पूजा विधि बताने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, जया एकादशी का व्रत करने से हमें पृथ्वी लोक के सारे सुखों की प्राप्ति तो होती ही है, साथ ही मरने के बाद मोक्ष भी मिलता है और और इस व्रत के प्रभाव से हमारे पितरों को भी मुक्ति मिलती है, मोक्ष की प्राप्ति होती है। तो फ्रेंड्स, क्योंकि ये magh maas ki ekadashi है तो इसका विशेष महत्व है, क्योंकि माघ का महीना भगवान विष्णु जी का अति प्रिय महीना है। तो आप अगर व्रत ना भी कर सकें तो आप पूजा ज़रूर करें और जो भी नियम मैं बताऊंगी वो भी आपको ज़रूर से करने चाहिए। तो चलिए, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं पूजा विधि की। तो आप भगवान विष्णु जी के किसी भी स्वरूप का पूरे विधि विधान से इस दिन पूजन करें। आप शालिग्राम जी की पूजा कर सकते हैं, लड्डू गोपाल जी की पूजा कर सकते हैं, राधा कृष्ण की पूजा कर सकते हैं। जो भी आपके पास भगवान विष्णु जी के स्वरूप हैं आप उनका पूजन करें। तो फ्रेंड्स, दशमी तिथि से ही एकादशी व्रत के नियम शुरू हो जाते हैं, जैसे कि हमें प्याज, लहसुन, मांस, मदिरा इन सभी चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए। और एकादशी के दिन सुबह में जल्दी उठें और नहाने के पानी में गंगा जल, काले तिल या फिर आंवले का रस कुछ भी आप डालकर स्नान करें। स्नान के बाद सबसे पहले एक लोटा जल आप सूर्य देवता को अर्पित करें, ठीक है, सूर्य देव को जल चढ़ाएं। उसके बाद आप चौकी लगाएं भगवान के लिए। वैसे देखिए, आप अपने घर के मंदिर में भी एकादशी की पूजा कर सकते हैं, लेकिन एक दिन पहले ही आप अपने मंदिर की अच्छे से साफ़ सफाई कर लें। उसके बाद अगर आपके पास भगवान के श्री विग्रह हैं किसी भी धातु के, तो आप उनको स्नान कराएं। तो स्नान आप पंचामृत से करा सकते हैं, कच्चे दूध से करा सकते हैं, ठीक है, गंगाजल मिश्रित जल से भी आप करा सकते हैं। उसके बाद भगवान को पीले रंग के वस्त्र धारण कराएं, सुंदर सा उनका श्रृंगार करें। तो यहाँ पर हम अपने ठाकुर जी की पूजा आपको करके दिखा रहे हैं। तो देखिए ठाकुर जी का कितना सुंदर सा श्रृंगार हो गया है और कितने प्यारे लग रहे हैं हमारे लाला। तो अब बांसुरी दे देते हैं इनके हाथ में और अब हम करेंगे पूजन शुरू। अच्छा, अब मैं आपको बता दूं, 2024 में 20 फरवरी दिन पड़ रहा है मंगलवार का, इस दिन जया एकादशी का व्रत किया जाएगा। तो यहाँ पे देखिए हमने व्रत कथा की किताब भी रख ली है और क्योंकि हर एक पूजा में सबसे पहले हमें गणेश जी का पूजन करना होता है, तब क्योंकि गणेश जी सर्वप्रथम पूजनीय देवता हैं, तो मैंने यहाँ पे तिलों का और फूलों का आसन देते हुए गणेश जी को विराजमान कर लिया है। अब हम यहाँ पे सबसे पहले जलाएंगे धूप और दीप। तो फ्रेंड्स, जैसे कि मैं हमेशा बताती हूँ कि एकादशी के दिन आप अपने घर के मंदिर में अखंड ज्योत जरूर जलाया करें। तो अखंड ज्योत जलाना बहुत ही अच्छा माना जाता है। और जैसे कि रात्रि जागरण होता है एकादशी के दिन, अगर आप रात्रि जागरण नहीं भी कर सकते हैं तो, तो ये जो अखंड ज्योत जलाएंगे आप, ये आपकी कमी को पूरा करेगी और घर से नेगेटिविटी भी दूर होती है।
तो सबसे पहले देखिए गणेश जी को हम गंगा जल से छींटे लगाएंगे, शुद्ध करेंगे और उसके बाद हल्दी से कुमकुम से तिलक करेंगे और तिल चढ़ाने हैं। पूजा में हमें चावलों का प्रयोग बिल्कुल भी नहीं करना है। उसके बाद लड्डू गोपाल जी को भी देखिए हमने तिलक किया है और तिल आप काले या सफ़ेद कोई से भी ले सकते हैं। गाय माता का पूजन करेंगे, व्रत कथा की जो किताब है उनकी भी पूजा हमें ज़रूर करनी है। उसके बाद भगवान को हम इत्र अर्पित करेंगे। तो भगवान को सुगंध अर्पित करेंगे, फूलों की माला हो तो आप माला अर्पित कर सकते हैं। और देखिए यहाँ पे मैं गणेश भगवान जी को वस्त्र रूपी कलावा अर्पित कर रही हूँ और कलावे में ही मैंने थोड़ा सा इत्र लगा दिया है। उसके बाद हम जो भी पुष्प हमें आसानी से मिल जाएं हमें वो अर्पित करने हैं। खास करके पीले फूलों का विशेष महत्व होता है। तो देखिए यहाँ पे हमने पुष्प अर्पित कर दिए हैं। अब हम व्रत कथा पढ़ेंगे। तो फ्रेंड्स अगर आप व्रत ना भी कर सके ना तो भी आपको पूजा जरूर करनी है और जया एकादशी का महात्म्य जरूर से पढ़ना चाहिए। तो हाथ में देखिए पुष्प ले लिए हैं, थोड़े से तिल ले लिए हैं। अब हम जया एकादशी की कथा पढ़ेंगे। और और अगर व्रत कथा पढ़ने का समय ना हो तो आप मोबाइल पर सुन भी सकते हैं और घर के सभी सदस्य मिलकर अगर पूजा करेंगे तो ऐसा करना बहुत अच्छा होता है। उसके बाद फ्रेंड्स एकादशी पूजा में हमें तुलसी पत्र भगवान को ज़रूर से अर्पित करनी है। कई सारे लोग पूछते हैं दीदी श्यामा तुलसी अर्पित करें या रामा तुलसी, तो जो भी तुलसी आपके पास हो आप उन्हें अर्पित कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए आप चाहें जो दीपक आपने जलाया है उससे भी आरती कर सकते हैं और या फिर लौंग कपूर से भी आरती कर सकते हैं। हाँ, ध्यान रखें कि अगर आपने अखंड जोत जलाई है तो उसको फिर जगह से नहीं हिलाना है। और अखंड जोत कब तक जलाई जाती है? जैसे एकादशी की सुबह में आपने जलाई पूजा करने के समय पे, तो जब तक आपका पारण नहीं हो जाएगा अगले दिन द्वादशी के दिन, तब तक आपकी वो अखंड जोत जलती रहनी चाहिए। तो आरती करने के बाद अब हम लगाएंगे भगवान को भोग। तो क्योंकि माघ महीने की एकादशी है जिसमें कि तिल और गुड़ से बनी हुई चीज़ों का आप भोग लगाएं, तो यहाँ पे मैंने गणेश जी के लिए अलग से रेवड़ी रख दी है और साथ ही में देखिए जो ठाकुर जी का भोग लगेगा उसमें तुलसी पत्र ज़रूर होना चाहिए। तो तिल और गुड़ से बनी हुई मिठाई का भोग लगा सकते हैं, ड्राई फ्रूट्स का भोग लगा सकते हैं। इसके अलावा आप मखाने की खीर का भोग लगा सकते हैं और इसके अलावा आप फलों का भोग लगा सकते हैं। अच्छा फ्रेंड्स, क्योंकि एकादशी है तो एकादशी में दीपदान का भी विशेष महत्व होता है। तो शाम के समय तुलसी जी के पास दीपक जला सकते हैं, घर की दहलीज पर, पीपल पर, शिवालय में जितने चाहें उतने दीपदान कर सकते हैं। तुलसी पत्र आपको तोड़ना नहीं है इस दिन, आप ध्यान रखें। तो 2024 में जया एकादशी का व्रत 20 फरवरी को रखा जाएगा। तो फ्रेंड्स उम्मीद करती हूँ आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। कोई भी सवाल हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। वीडियो का करती हूँ मैं यहीं पर एंड। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। राधे राधे।